नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motorcraze में। अभी आप देख रहे हैं ऑल न्यू Hyundai venue का ई बेसिक वेरिएंट। अभी बेसिक वेरिएंट के अंदर आपको फीचर्स वगैरह क्या मिलते हैं उनके बारे में आज हम जान लेते हैं। अगर आप इस मॉडल की एक्स शोरूम प्राइसिंग की बात करेंगे ना ई मॉडल की, तो seven lakh fifty three thousand rupees का एक्स शोरूम ये मॉडल आपको पड़ता है। तो अभी प्राइसिंग के अकॉर्डिंगली आपको इस मॉडल के अंदर फीचर्स वगैरह क्या मिलेंगे उन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करते हैं और इसकी जो ऑन रोड प्राइसिंग है वो भी मैं आपके साथ अभी शेयर कर देता हूँ। तो की आपको e variant के अंदर कुछ ऐसी है, बेसिक वेरिएंट है तो की आपको नॉर्मल से ही इसके अंदर मिलती है। दो की आपको ऐसे इसमें मिलेगी इस वाले मॉडल के अंदर। बाकी लुक्स में तो आ, सिमिलर सा ही डिज़ाइन है, आ, थोड़े बहुत मतलब आप काफ़ी सारे मॉडिफिकेशन इस गाड़ी के ऊपर करवा सकते हैं क्योंकि आ, ये आपको e variant काफ़ी सस्ता पड़ता है। Seven lakh fifty three thousand rupees एक शोरूम प्राइसिंग के साथ में ये मॉडल आपको पड़ता है। बाकी लुक्स के मामले में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ ऐसा ये दिखता है ई बेसिक वेरिएंट। सामने की तरफ से अगर आप देखेंगे ना तो जो ग्रिल वगैरह तो आपको टॉप एंड मॉडल के ही इसमें मिलती है। लुक्स में तो कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा, सही लगती है काफ़ी। सामने की तरफ आपको इसमें क्या मिलेगा कि ऊपर की तरफ इसमें D R Ls, sorry turn indicators आप यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे आएंगे तो ये कुछ इसके हेलोजन में लाइट्स है। हेलोजन की जो डेंसिटी होती है वो एल ई डीज़ के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा होती है, तो ऐसा नहीं है कि एल ई डी काफ़ी बेहतर है और हेलोजन आ, मतलब कुछ इतने अच्छे नहीं है, लेकिन हेलोजन की जो डेंसिटी आपको मिलती है ना वो काफ़ी ज़्यादा टॉप नॉच लेवल की मिलती है। ये कुछ इसकी ग्रिल आप देख सकते हैं, टॉप मॉडल में भी सेम इसी प्रकार की ग्रिल आती है, तो आपको सामने से बिल्कुल भी ऐसे बेसिक सा कुछ नहीं लगेगा इस मॉडल के अंदर। नीचे आएंगे तो पूरी आपको यहाँ पर ग्रे फिनिश के अंदर स्किड प्लेट मिलती है जो कि प्रीमियम लगती है काफ़ी ज़्यादा सामने की तरफ से यहाँ पर देखने पर काफ़ी सही लगती है गाड़ी एक तरीके से सामने की तरफ से भी देखने पर। अभी ई मॉडल जो है ना उसमें आपको एक ही इंजन का ऑप्शन मिलेगा, 1.2 लीटर MPI petrol engine का। डीजल का ऑप्शन इस मॉडल के अंदर आपको नहीं मिलेगा। बाकी साइड में अगर आप देखेंगे तो ये टर्न इंडिकेटर्स आपको ये यहाँ पर मिलते हैं। मिरर्स अगर आप देखेंगे तो फुल ब्लैक फिनिश के अंदर ये ओवर वी एम्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। आप इन्हें एडजस्ट कर सकते हैं अंदर की तरफ से मैन्युअली, वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट का सिस्टम आपको इसमें नहीं मिलता है। व्हील्स की अगर हम इसमें बात करें तो ये कुछ इसमें व्हील्स आपको मिलते हैं, प्लास्टिक डीकल्स के साथ में ये व्हील्स आते हैं। 195 सेक्शन के टायर से 65 की प्रोफाइल है और 15 इंच के ये ओवरऑल व्हील्स है। बाकी साइड से भी काफ़ी सही लगती है गाड़ी। अगर मॉडिफिकेशन की बात करें तो कई सारे मॉडिफिकेशन आप इसमें करवा सकते हैं। तकरीबन एक लाख रुपए तक की एक्सेसरीज आप इसमें मतलब ऑप्शन है आपके पास में कंपनी से ही लगवाने की, तो काफ़ी सारे ऑप्शन है आपके पास में, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप इसमें जो भी चाहे मॉडिफिकेशन करवा सकते हैं। अभी बेसिक वेरिएंट के अंदर सेफ्टी की भी अगर हम इसमें बात करें तो कई सारे सेफ्टी फीचर्स आपको इस मॉडल के अंदर मिलते हैं, जैसे कि A B S with E B D, speed sensing door lock, impact sensing auto door unlock, high speed alert system और टोटल दो एयरबैग्स आपको इस मॉडल के अंदर मिलती है ई बेसिक वेरिएंट के अंदर। फ्यूल टैंक अगर हम इसमें बात करें तो 45 लीटर्स का फ्यूल टैंक है आपके पास में यहाँ पर। अगर हम नीचे आएंगे तो पीछे के व्हील्स में आपको इसमें ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं, सामने आपको इसमें वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं।
टेल लाइट्स ये कुछ है पीछे की, बाकी लाइट्स आप देख सकते हैं हेलोजन में ही आती है कंटिन्यूसली, ये भी आप तक कवर करती है, कनेक्टेड लाइट्स इसे कहा जाता है। और पियानो फिनिश है तो काफ़ी सही ये लगती है। पूरा ये कुछ पीछे का बैक प्रोफाइल है। 190 मिलीमीटर्स का ओवरऑल इसका ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलता है, यानी कि जो क्रेटा का ग्राउंड क्लियरेंस है वही आपको वेन्यू का भी मिलता है। ऊपर हाई माउंट स्टॉप लाइट है, आपको यहाँ पर एंटीना मिल जाता है। रूफ रेल्स भी आप इसमें लगवा सकते हैं, ऑप्शन है आपके पास में, चाहे तो आप कंपनी से भी लगवा सकते हैं। उनकी जो होती है वो थोड़ी सी जेन्युइन होती है, बाहर से अगर आप लगवाएंगे तो थोड़ा सा मतलब निकलने का डर रहता है। बूट स्पेस की अगर हम इसमें बात करें तो 350 लीटर्स का बूट स्पेस है आपके पास में। यहाँ पर अंदर भी काफ़ी स्पेस है, स्पेयर व्हील वगैरह आपको यहाँ पर मिलता है, टूल किट के साथ में ये आता है। सीट्स फोल्डेबल है, फोल्ड आप इन सीट्स को कर सकते हो, यहाँ से ये लीवर खींच के फोल्ड करने पर तो काफ़ी अच्छी स्पेस आपके लिए बन जाएगी। पार्सल ट्रे भी आपके पास में आ, मतलब यहाँ पर नहीं है, लेकिन आप एक्सेसरीज़ में ले सकते हैं, आ, उसका ऑप्शन है आपके पास में पार्सल ट्रे भी लेने का। ऐसा नहीं है कि गाड़ी में नहीं है तो आ, ले भी नहीं सकते, एक पार्सल ट्रे ज़रूर आप ले सकते हैं। साइड प्रोफाइल ये कुछ है पूरा साइड की तरफ से देखने पर। अभी पीछे की सीट्स पर चलते हैं, पीछे का डोर खोल कर देखते हैं। तो अभी पीछे का डोर अगर आप देखेंगे ना तो ब्लैक और बेज ट्रीटमेंट आपको मिलती है। सिल्वर फिनिश के अंदर डोर हैंडल्स आपको मिलेंगे। आप यहाँ से आ, जो विंडोज़ है, पीछे की जो विंडोज़ है आपको मैन्युअली एडजस्ट करनी पड़ेगी, लेकिन सामने की जो है ना आपको पावर विंडो यहाँ पर मिलेती मिलती है। स्पीकर लगवाने के लिए प्लेसमेंट है और यहाँ पर ग्लास होल्डर्स के लिए आपको जगह मिलती है। बाकी पीछे की सीट्स अगर आप देखेंगे तो एडजस्टेबल हेड रेस्ट नहीं है, फिक्स्ड हेड रेस्ट आपको यहाँ पर मिलते हैं। अंदर अगर आपको हम बैठ के दिखाएं तो स्पेस के मामले में कुछ इतनी स्पेस है यहाँ पर आपके पास में। यहाँ पर काफ़ी सारे ग्लास होल्डर्स, कप होल्डर्स है आपके पास में कुछ रखने के लिए। पीछे ऊपर अगर आप देखेंगे तो ग्रैब हैंडल से लाइट्स के रिलेटेड सभी कंट्रोल्स आपके पास में हैं। पीछे की तरफ से जो व्यू आपको मिलता है e variant का वो कुछ इस प्रकार से आपको मिलेगा। बाकी आइए ड्राइवर सीट्स के ऊपर चलते हैं अभी और देखते हैं ड्राइवर सीट्स के ऊपर क्या फंक्शंस आपको दिए गए हैं। अभी गाड़ी के अंदर ये जो की है ना, तो आपको इसे ऐसे ही लॉक अनलॉक करना पड़ेगा। तो ये लॉक अनलॉक का सिस्टम है, कुछ ऐसे आपको ये करना पड़ेगा। टर्न इंडिकेटर्स भी है यहाँ पर। आइए अभी ना ड्राइवर साइड डोर इसका खोल कर देखते हैं। तो डैशबोर्ड का डिज़ाइन कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। e variant का ब्लैक बेज कॉम्बिनेशन के साथ में आती है और नीचे आएंगे तो फैब्रिक में सीट से रिक्लाइन आप यहाँ से कर सकते हो। ड्राइवर साइड डोर के ऊपर क्या कंट्रोल्स आपको मिलेंगे कि मिरर्स जो है ना आप इस तरीके से फोल्ड मतलब ये एडजस्ट कर सकते हो। फोल्डेबल ओआरवीएम्स के कंट्रोल नहीं है। पावर विंडोज़ के कंट्रोल है, दो पावर विंडोज़ है आपके पास में। आइए अंदर बैठते हैं और हम ना इसे स्टार्ट ही करके देखते हैं। की को यहाँ पर रख देते हैं, मैंने पहले इग्निशन को ऑन करके रखा था, तो आपको ना फिर से एक बार लगा के दिखाते हैं अभी। तो आइए स्टार्ट ही कर लेते हैं गाड़ी को।
तो जैसे ही आप अंदर की तरफ बैठते हैं वेन्यू के अंदर तो कुछ ऐसी पोजीशन पर आप बैठते हैं, काफ़ी अच्छा मतलब कमांडिंग पोजीशन पर आप बैठते हैं एक तरीके से। बोनेट आपको थोड़ा बहुत विजिबल होता है अंदर की तरफ से और व्यू काफ़ी सही आपको मिलता है। डैशबोर्ड काफ़ी ज़्यादा फ्लैट इसमें दिया हुआ है, तो आ, सामने की तरफ आपको देखने में कोई भी इशू इसमें नहीं होगा कि एस की तरह आपको इसमें कम्प्लीटली फील मिलेगी। स्टीयरिंग व्हील को जो है ना आप ऊपर या नीचे भी कर सकते हो। ये जो कंट्रोल्स आप देख पा रहे हैं ये सभी वाइपर्स के रिलेटेड कंट्रोल्स है और इस तरह भी ये हेडलाइट्स के रिलेटेड आपको कंट्रोल्स मिलते हैं। अभी ये जो बटन आप देख पा रहे हैं ना, ये जो अंदर का एमआईडी आता है मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले, उसे आप इन बटनों के ज़रिए जो है कंट्रोल कर सकते हो। अभी ना मैं आपको इसमें करके दिखा देता हूँ। तो एमआईडी के अंदर भी कई सारे फीचर आपको शो करेगा, जैसे कि किलोमीटर बताएगा, टेम्परेचर, फ्यूल लेवल, टाइम, कितना फ्यूल बचा है, इतने फ्यूल में कितने किलोमीटर तक कार चल सकती है, ट्रिप ए ट्रिप बी, जैसे कई सारे फंक्शंस ये आपको शो करता है। सेट और रीसेट करने के लिए सभी कंट्रोल्स है, ट्रिप ए ट्रिप बी। और स्पीडोमीटर अगर आप देखेंगे ना तो मतलब सही लगता है, काफ़ी बेसिक वेरिएंट में ही ये आता है और देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। तो ये कुछ इसका आरपीएम मीटर है। अभी अगर हम इसमें सेंटर कंसोल की बात करें तो म्यूज़िक सिस्टम तो इसमें नहीं आता है, बेसिक वेरिएंट है तो म्यूज़िक सिस्टम नहीं आएगा इसमें अभी। लेकिन अगर आप चाहे तो कंपनी से भी लगवा सकते हो, काफ़ी अच्छी मतलब फिटिंग वगैरह आपको करके मिलेगी। ये अगर आप देखेंगे ना, हेज़र लाइट्स के कंट्रोल है, एसी के रिलेटेड सभी आपको कंट्रोल्स यहाँ पर मिलते हैं। एसी के सभी नॉब्स वगैरह आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर ये ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट है और यूएसबी का भी टाइप सी का पोर्ट आपको यहाँ पर मिलता है। बाकी ये सभी एसी के कंट्रोल्स है। Six five speed manual transmission है आपके पास में और एक इंजन का ऑप्शन आपको मिलेगा ई वेरिएंट में 1.2 एम पी पेट्रोल का। यहाँ पर ना काफ़ी अच्छी स्पेस का यूटिलाइजेशन यहाँ पर क्या हुआ है। यहाँ पर बॉटल होल्डर है, यहाँ पर कप होल्डर्स है, एक तरीके से स्पेस यूटिलाइजेशन काफ़ी सही है। ब्लैक बेज कॉम्बिनेशन में आता है। बेज की वजह से क्या होता है ना कि फ्रेश और एरी सी फीलिंग आपको मिलती है। ग्लो बॉक्स में थोड़ी बहुत स्पेस है आपके पास में। यहाँ पर ऊपर अगर आप देखेंगे तो day night rear view mirror है और ये कुछ पैसेंजर साइड वैनिटी है जिसमें मिरर नहीं आएगा, एडजस्टेबल ही है। लेकिन आइए अभी ना मैं आपको इसका फ्रंट बोनेट खोल के दिखा देता हूँ। इंजन की रिफाइनमेंट भी आपको अभी चेक करने के लिए मिल जाएगी। आइए बोनेट इसका खोल कर देखते हैं। सामने से एक व्यू आप देख लीजिए, लाइट्स ऑन होने पर कुछ ऐसी दिखती है। आइए बोनेट इसका खोल के देखते हैं। तो ये कुछ बोनेट का लेआउट है। इंजन की रिफाइनमेंट भी आप देख सकते हैं क्योंकि कुछ इतनी ही आवाज़ करता है, अंदर की तरफ तो कुछ भी आवाज़ नहीं आएगी। अभी इसे क्लोज कर देते हैं, किसी भी प्रकार की डैम्पनिंग यहाँ पर नहीं दी गई है। अभी अगर हम इसमें बात करें ना तो 1.2 लीटर MPI petrol engine आता है इसमें, वन लीटर 1.2 लीटर, जो कि 83 PS की पावर बनाता है। 17 का माइलेज कंपनी जो है इसके ऊपर क्लेम करती है।
वन पॉइंट टू जो एम पी पेट्रोल है उसके ऊपर। तो एक तरीके से मतलब सही है। अगर हम इसकी ऑन रोड प्राइसिंग की भी बात करें ना तो ये ई मॉडल आपको nine lakh thirty thousand rupees तक का ऑन रोड पड़ता है। तो ये मॉडल आपको कैसे लगा दोस्तों, आप हमें नीचे ज़रूर कमेंट्स में बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। बाकी thank you.